हेलो गाइस, फिर से स्वागत है आज की इस वीडियो में। So guys, आज इस वीडियो में हम anglit 2.6 tablet पर बात करने वाले हैं। anglit 2.6 tablet के यूज़ क्या है, इस tablet के डोज क्या है, इस tablet के side effect क्या है, कॉन्ट्रा इंडिकेशन क्या है, किन कंडीशन में इस tablet को हम नहीं ले सकते हैं, कितनी मात्रा में इसे हमें रोज़ लेना चाहिए, फ़ायदे क्या हैं, नुकसान क्या है, सब कुछ आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। So guys, इस वीडियो को आप आखिरी तक ज़रूर देखिएगा, तभी आपको हर एक इन्फॉर्मेशन इस tablet के बारे में समझ में आएगी। So guys, anglit 2.6 tablet को टेस्मेट फार्मास्यूटिकल कंपनी बनाती है। ये टेस्मेट कंपनी का काफ़ी जाना माना ब्रांड है। और बात की जाए इसकी प्राइस की तो mrp जो है इसकी एक सौ पचपन रुपये है। ये आपको एक सौ चौबीस, एक सौ पच्चीस रुपये समथिंग किसी भी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगी। और इसके अंदर थर्टी tablet मिलती है एक बोतल के अंदर। और बात की जाए इसके यूज़ क्या हैं, So guys, anglit 2.6 tablet के अंदर nitroglycerin मिलता है, जो लाइफ सेविंग ड्रग है, जो जान बचाने वाली दवा है, जिसे हम ग्लिसराइल ट्राइनाइट्रेट के नाम से भी जानते हैं। और गाइस, nitroglycerin tablet को हृदय रोग मतलब हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम, हृदय से रिलेटेड प्रॉब्लम में इस्तेमाल करते हैं। अगर किसी पेशेंट के सीने में दर्द है, चेस्ट पेन है, उसमें इस tablet का इस्तेमाल किया जाता है। अगर किसी पेशेंट के साथ हार्ट अटैक जैसी कंडीशन बन रही है, मतलब लेफ्ट शोल्डर में दर्द हो रहा है, कंधे में, लेफ्ट के कंधे में दर्द हो रहा है, सीने में दर्द हो रहा है, जिसे हम मायोकार्डियल इन्फेक्शन भी बोलते हैं, उसमें इस tablet का इस्तेमाल किया जाता है। अगर किसी पेशेंट का बीपी बढ़ा हुआ है, ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है, जिसे हम हाइपरटेंशन भी बोलते हैं, तो उसमें भी इस tablet का इस्तेमाल किया जाता है। कोरोनरी वेसोस्पाज्म में इस tablet का इस्तेमाल किया जाता है, जिसके अंदर ब्लड फ्लो मतलब हार्ट में खून का दौड़ा रुक जाता है कोरोनरी आर्टरी के अंदर, उसमें भी इस tablet का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही इसे हार्ट फेलियर में भी इस्तेमाल करते हैं, मतलब दिल का फेल हो जाने में भी इस tablet का इस्तेमाल किया जाता है। और हार्ट सर्जरी के बाद भी, दिल की सर्जरी के बाद भी इस tablet का इस्तेमाल किया जाता है। ये इसके यूजेस हो गए कि किन कंडीशन में इस tablet को इस्तेमाल करते हैं। साथ ही इसे गाइस एक और चीज़ में इस्तेमाल करते हैं जिसका नाम है एनल फिशर, मतलब पाइल्स में। बहुत ही कम डोज में, बहुत ही कम मात्रा में इस tablet को पाइल्स के ट्रीटमेंट में भी इस्तेमाल करते हैं। और बात की जाए इसकी डोज की कि कितनी मात्रा में हमें इसे रोज़ लेना चाहिए, So guys, इसे आप वन tablet पर डे ले सकते हैं, जो कि एक रिकमेंडेड डोज है खाना खाने से पहले अगर आपको ये सारी परेशानी है। लेकिन इस tablet को जो है आपके डॉक्टर ही डिसाइड करेंगे कि आपको कितनी मात्रा में इसे रोज़ लेना है, क्योंकि ये जो इसका जो डोज होता है वो पेशेंट की नीड के हिसाब से दिया जाता है और पेशेंट की नीड के हिसाब से एडजस्ट किया जाता है। अगर आप पेशेंट की कंडीशन ज़्यादा सीरियस है तो इससे आपको डॉक्टर दो tablet पर डे भी प्रिस्क्राइब कर सकते हैं सुबह शाम खाना खाने से पहले। और गाइस, बिना डॉक्टर के परमिशन के इस tablet को नहीं लेना, क्योंकि शेड्यूल एच ड्रग की मेडिसिन है।
बात करते हैं इस tablet के साइड इफेक्ट क्या है, इस tablet को लेने के बाद क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं। सो गाइस, इस tablet को लेने के बाद आपको चक्कर आ सकते हैं, सर में दर्द हो सकता है, धुंधलापन नज़र आ सकता है, ब्लड प्रेशर लो हो सकता है, हार्ट रेट बढ़ सकता है और नोजी और वॉमिटिंग की फीलिंग आपको हो सकती है। ये इसके कुछ कॉमन से साइड इफेक्ट है जो हो सकते हैं। बात करते हैं इस tablet के वार्निंग और प्रिकॉशन क्या है कि किन कंडीशन में इस tablet का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। सबसे पहले गाइस, इस tablet को अगर आप ले रहे हैं तो आपको जो सेक्स की tablet आती है मार्केट में, टेडेनाफिल, सिल्डेनाफिल, वो आपको यूज़ नहीं करनी है। जो वाइग्रा, विगोरा उन मेन फोर्स के ब्रांड से आती है मार्केट में, वो आपको नहीं लेना है। अगर आप एल्कोहल का कंजप्शन करते हैं तो आपको एल्कोहल का कंजप्शन नहीं करना है इस tablet के साथ, मतलब शराब नहीं पीनी है आपको। प्रेगनेंसी में आप इस tablet का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। किडनी से रिलेटेड प्रॉब्लम में आप इस tablet को इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। और अगर आप गाड़ी चला रहे हैं तो गाड़ी चलाते वक्त या ड्राइविंग करते वक्त आपको इस tablet का इस्तेमाल नहीं करना है, नहीं तो इस tablet से आपको चक्कर भी आ सकते हैं। और गाइज़, अगर आप दूसरे ब्लड प्रेशर की दवाइयाँ खा रहे हैं, बीपी या डायबिटीज़ की दवाइयाँ खा रहे हैं, तो आपको डॉक्टर के साथ अपनी पूरी मेडिकल हिस्ट्री शेयर करने की हम ये दवाई खा रहे हैं और इसमें हम ये ले सकते हैं नहीं, सारी चीज़ें आपको डॉक्टर के साथ डिस्कस करनी है और बिना डॉक्टर के परमिशन के इस tablet को आपको नहीं लेना है। सो गाइज़, ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन हो गई anglit 2.6 tablet के बारे में। और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि हम मेडिकल इन्फॉर्मेशन, मेडिकल टॉपिक्स और मेडिसिन के ऊपर वीडियोस बनाते हैं। So guys, thank you so much for watching.